Back to our channel. उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग खैर आफ़ियत से होंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आपके सामने लाया हूँ, तो वीडियो को आप ज़रूर एंड तक देखें। अ, सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। उसके अलावा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट बहुत सारे अ, मुझे मैसेज कर रहे थे, कमेंट कर रहे थे कि आर्मी रिक्रूटमेंट AGNIVEER के फॉर्म कब आएंगे। तो आज उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, वीडियो को जो है उन सब स्टूडेंट्स तक पहुंचाएं। तो आर्मी की जो रिक्रूटमेंट है जम्मू और श्रीनगर में वो जो है स्टार्ट हो चुकी है, उनके ऑनलाइन APPLICATION FORM जो है वो ओपन हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैं आपको पूरा बताऊंगा कि अगर आप इसके लिए जाना चाहते हैं, इसके लिए जो है आप APPLICATION FORM fill करना चाहते हैं तो किस तरीके से आपने प्रोसीजर स्टार्ट करना है और कैसे आप जो है इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो नोटिफिकेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा। यहाँ पर एक आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस जम्मू से जो आई है, एक आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस श्रीनगर से, अलग-अलग नोटिफिकेशन दो हमारे पास आई हैं। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। पहले हम जम्मू की डिस्कस करेंगे, श्रीनगर वाले में भी हम इसमें जो क्राइटेरिया वगैरह वो सेम रखे हुए हैं, लेकिन फिर भी हम इसको डिस्कस करेंगे बाद में। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं जो भी अनमैरिड मेल कैंडिडेट्स हैं जो कि AGNIVEER में जाना चाहते हैं 2024 सेशन में, उनको जो है सबसे पहले अपने आप को ऑनलाइन रजिस्टर करना है। ऑनलाइन रजिस्टर कहाँ करना है वो पूरा मैं आपको बताऊंगा। ऑनलाइन रजिस्टर जो है आपको 13 फेब से लेके 22 मार्च 2024 तक जो है आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। मीन्स आप अपना फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। यहाँ पर आप डेट चेक कर सकते हैं, 13 फेब से लेके ट्वेंटी, 22 मार्च तक आप अपना फॉर्म जो है वो ऑनलाइन फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपका एक एग्जाम होगा, ऑनलाइन एग्जाम होगा, वो 22 अप्रैल 2024 ऑनवर्ड्स यहाँ पर जो है आपका एग्जाम होगा। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं 22 मार्च तक आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, लास्ट डेट 22 मार्च 2024, और उसके बाद जो एग्जाम है आपका वो 22 अप्रैल से होगा। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, ये पूरा पहले ही लाइन में यहाँ पर बताया हुआ है। तो यहाँ पर आगे देख सकते हैं Jammu army recruiting office Jammu में जो नोटिस आई है, यहाँ पर जम्मू के जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जम्मू डिवीजन के जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनके एप्लीकेंट जो है यहाँ पर एलिजिबल हैं। जम्मू रिक्रूटिंग ऑफिस जो नोटिफिकेशन आई है, ARO office Jammu से जो नोटिफिकेशन आई है, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। Applications invited from domicile of district UT of Jammu, Samba, Kathua, Udhampur, Reasi, Ramban, Doda, Kishtwar, Rajouri and Poonch. जो भी इन जम्मू डिवीजन से आते हैं, जम्मू डिवीजन की इन सारी डिस्ट्रिक्ट से आते हैं, वो जो है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो है वो जो कैंडिडेशन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर बताई हुई है। सबसे पहले आपको ये बताया हुआ है कि यहाँ पर जो है दो फेजेस में एग्जाम होता है। दो फेजेस में एग्जाम में पहले आपको ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा और उसके बाद फेज़ टू में रिक्रूटमेंट रैली होती है जिसमें कि फिजिकल टेस्ट वगैरह आता है। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ये आप join Indian army dot N I C dot dot in पे जो है आपने अपना फॉर्म फिल करना है। ये वेबसाइट है, वहाँ पर आप प्रोफाइल क्रिएट करेंगे। प्रोफाइल क्रिएट करने के बाद आप अपना फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। एग्जाम में आप APPLICATION FORM में आपको सारी डिटेल फिल करनी है, name, parentage, date of birth, address detail, contact detail, email ID, mobile number, ये सारी चीज़ें आपने वहाँ फिल करनी है। उसके बाद आपको एग्जामिनेशन फ़ी आपको पे करनी होगी जो कि टू फिफ्टी रुपीज़ है। ये आपको ऑनलाइन पे करनी है। ऑनलाइन पे आप जो भी जब भी आप फॉर्म फिल करेंगे वहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन होगा, यूपीआई का ऑप्शन होगा, वहाँ पर आप ऑनलाइन ये कर सकते हैं।
उसके बाद जो है एक स्टूडेंट जो है वो एक ही फॉर्म फिल कर सकता है, डुप्लीकेट फॉर्म जो है वो यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा, यहाँ पर भी इसका आप ख्याल रखें। उसके बाद यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नोट बताया हुआ है कि आपने जो है valid email ID and valid mobile number देना है, क्योंकि जो फर्दर मैसेज आते हैं, फर्दर अपडेट्स आते हैं, वो आपके मेल और मोबाइल नंबर पर एसएमएस वगैरह आ जाते हैं। तो ये जो है आपको वहाँ पर ड्यूरिंग रजिस्ट्रेशन आपको ये ख्याल रखना है। उसके बाद यहाँ पर और कुछ नोटिस बताए हुए हैं, candidate must indicate five choices of exam centre. तो एग्जाम सेंटर के लिए जो है आपको पाँच चॉइसेस देनी होगी। All possible effort will be taken to allot exam based on first three choices. तो आपकी जो पहली तीन चॉइसेस के बेसिस पर ही जो है मोस्टली आपका एग्जाम सेंटर आ जाएगा। Request for change of exam centre और date of selection test will not be entertained, ये भी आप चेक कर सकते हैं। आप रिक्वेस्ट नहीं कर सकते हैं कि मेरा सेंटर जो है वो चेंज करें, ये इसमें पहले ही बता दिया। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये आपको ध्यान से देखनी है इस नोटिफिकेशन में। उसके अलावा आपको जो है आधार नंबर होना चाहिए, आधार नंबर आपका अ, होना चाहिए, आधार नंबर आपको रिक्वायरमेंट होगी जब भी आप फॉर्म फिल करेंगे। तो यहाँ पर आप इस लिंक पर जो है क्लिक करने के बाद या भी आप जो ये लिंक आप जो है क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर सकते हैं और अपने जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और आपको जो है रिसेंट फोटोग्राफ जो है वो अपलोड करने हैं, जो भी रिसेंट आपके पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होंगे वो जो है यहाँ पर अपलोड करने हैं। और फोटोग्राफ जो है वो पूरा क्लियर होना चाहिए, अगर वो क्लियर नहीं होगा तो आपको फिर रिक्रूटमेंट रैली के टाइम जो है आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ये सारी चीज़ें आपको जो है ध्यान में रखनी है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जो है डिफरेंट categories की पोस्ट इसमें होती हैं और डिफरेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर बताए हुए हैं। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं agniveer जनरल ड्यूटी, उनकी डेट ऑफ बर्थ जो है इसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं बॉर्न बिटवीन this date, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं first October two zero two thousand three and first April two thousand seven के बीच में उनकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट का आप चेक कर सकते हैं वन सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर। उसके बाद यहाँ पर वेट भी चेक कर सकते हैं, चेस्ट साइज भी चेक कर सकते हैं और उसके अलावा फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर क्लास टेंथ रहेगी, फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके एग्रीगेट होने चाहिए। उसके अलावा अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होगा, लाइट मोटर व्हीकल का जो है ड्राइविंग लाइसेंस होगा, तो आपको जो है प्रेफरेंस दी जाएगी ड्राइवर रिक्वायरमेंट्स के लिए। और एज जो यहाँ पर कैलकुलेट की हुई है seven complete one by two to twenty one year, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, ये agniveer जनरल ड्यूटी के लिए है। उसके बाद जो agniveer टेक्निकल ड्यूटी है, टेक्निकल कैटेगरी है, उसके लिए जो है यहाँ पर plus two intermediate exam pass in science with physics chemistry math, means कि जो कि मेडिकल स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर इसके लिए एलिजिबल हैं। बाकी आप क्राइटेरिया यहाँ पर चेक कर सकते हैं, सेम बताए हुए हैं इसके लिए भी। तो इसके लिए जो है यहाँ पर ट्वेल्थ पास होना चाहिए। और उसके बाद जो है यहाँ पर और एक और में बताया हुआ है plus two intermediate exam pass in science with physics chemistry math and English, non medical वाले भी यहाँ पर एलिजिबल हैं। उसके बाद tenth matric pass with fifty percent aggregate and Minimum forty percent in English, math and science, two year tech training from ITI. तो यहाँ पर जो है आपको आईटीआई का डिप्लोमा चाहिए। अगर आप टेंथ पास हो तो आपका, अगर आपके पास आईटीआई का डिप्लोमा है तो यहाँ पर जो है आप इसके लिए टेक्निकल कैटेगरी के लिए जो है आप एलिजिबल हो। तो ये आप इसमें चेक कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन होगी, क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो है आप जो है अपना फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर एक और कैटेगरी है Agniveer office assistant, store keeper technical, यहाँ पर भी इसके लिए अलग से बताई हुई है। ये नोटिफिकेशन आप चेक करें, सारी categories की जो है आपको यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मिल मिल जाएगी, एज वगैरह सारा कुछ यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है, पूरा बताया हुआ है, तो आप जो है इसको चेक कर सकते हैं। उसके बाद हाइट वर्सेस वेट रेशियो, जो कि आर्मी रिक्रूटमेंट में जो है बहुत इसका ख्याल रखा जाता है, तो यहाँ पर भी आप अपना जो है वो हाइट वर्सेस वेट रेशियो जो है वो चेक कर सकते हैं। इसी के अकॉर्डिंग जो है आपको फिजिकल में बुलाया जाता है। रिटर्न में आपको फिलहाल कोई रोक टोक नहीं होगी, लेकिन फिर जब फिजिकल में फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जब होता है तो उस टाइम आपको फिर ये सारे क्राइटेरिया जो है वो फॉलो करने पड़ते हैं। तो उसके अलावा यहाँ पर कुछ categories भी यहाँ पर बताई हुई हैं, इसमें आप चेक कर सकते हैं। जो बोनस मार्क्स मिलते हैं, बोनस मार्क्स जो है वो कुछ categories के लिए मिलते हैं, तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। स्पोर्ट्स कैटेगरी वगैरह इसमें होती हैं, या ncc की जिस जितनी भी सर्टिफिकेट होती हैं, तो सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग जो है उनको जो है यहाँ पर मार्क्स दिए जाते हैं, बोनस पॉइंट्स दिए जाते हैं। तो ये एक प्लस पॉइंट है उन सब स्टूडेंट्स के लिए जो कि ncc, जिनके पास ncc सर्टिफिकेट है। और बाकी कुछ यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन बताई हुई हैं, ये ड्यूरिंग सर्विस के लिए यहाँ पर बताई हुई हैं और ड्यूरिंग ट्रेनिंग के लिए बताई हुई हैं, ये भी आप चेक कर सकते हैं। बाकी आपकी पे कितनी रहेगी वो सारा कुछ यहाँ पर आप कैलकुलेट कर सकते हैं इस नोटिस में जो पूरा बताया हुआ है। तो फिलहाल यहाँ पर जो भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस रहेगा, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि ये फेज़ दो फेज़ में होगा, phase first and phase second. Phase first जो है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और फेज़ सेकंड जो है वो रिक्रूटमेंट रैली होगी, जो कि आपको ऑफलाइन फिर आपको बुलाएंगे। तो ये सारा कुछ आपको देखना है इस नोटिस में जो भी लिखा हुआ है, आप चेक कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है उन सब स्टूडेंट्स के लिए जो कि IndianArmy ज्वाइन करना चाहते हैं। तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें उन सब स्टूडेंट्स तक जो जाना चाहते हैं, और मिलते हैं अगले वीडियो में अगले किसी अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।